हाय गाइस, आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ थ्री डिफरेंट स्टाइल में saree draping tutorial. साथ ही साथ आज की वीडियो में मैं एक रिक्वेस्टेड वीडियो भी अपलोड करने वाली हूँ। जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था, आपसे मैं सिर्फ रिक्वेस्टेड वीडियो ही अपलोड किया करूँगी। तो आज मैं आपके साथ एक रिक्वेस्टेड वीडियो लेके आई हूँ। आप भी किस तरह की नेक्स्ट वीडियो देखना चाहते हो मुझे जल्द से जल्द कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ, ताकि मैं आपकी रिक्वेस्टेड वीडियो भी जल्द से जल्द अपलोड कर सकूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज हम जो साड़ी ड्रेप करने वाले हैं प्योर जॉर्जेट की साड़ी है, बहुत ही लाइट वेट साड़ी है, ब्लू कलर की काफ़ी ब्यूटीफुल साड़ी है। हम सबसे पहले simple saree drape करेंगे। इसके लिए हम अपनी साड़ी में एक राउंड लगाएंगे। जहाँ से हम राउंड लगाना स्टार्ट करते हैं वहाँ से हम अपनी साड़ी को थोड़ा सा मोड़ लेंगे या फिर एक नॉट भी बना सकते हो आप। इसके बाद हम अपनी पूरी साड़ी में चारों तरफ से अच्छे से राउंड लगा लेंगे। पूरी साड़ी को पेटीकोट में टक कर लेंगे अपनी लेंथ को मेज़र करते हुए। इसके बाद अब हम अपनी पल्लू प्लीट्स बनाएंगे। पल्लू प्लीट्स बनाने के लिए हमें अपनी साड़ी में इस तरह से एक राउंड देना है एंड अपनी साड़ी को जो हमारा पल्लू वाला साइड होता है हम उसे फ्रंट पे ले आएंगे। यहाँ पे हम थोड़ा सा अपनी साड़ी को टक कर लेंगे ताकि हमारी साड़ी उलट पुलट ना हो। इसके बाद हम अपनी पल्लू वाला साइड इस तरह से पकड़ेंगे एंड अपनी पल्लू प्लीट्स बनाएंगे। पल्लू प्लीट्स मैं यहाँ अपने बॉर्डर के अकॉर्डिंग ही बना रही हूँ। जितना चौड़ा मेरा बॉर्डर है मैं उतनी ही चौड़ी पल्लू प्लीट्स की लंबाई रखूँगी। आप भी इस तरह रख सकते हो। इससे हमारी साड़ी में जो बॉर्डर होता है वो काफ़ी अच्छे से हाईलाइट होता है। जो हमारी साड़ी की फिनिशिंग होती है वो भी काफ़ी उभर के आती है। इसके बाद हम पल्लू प्लीट्स बनाने के बाद अब हम अपनी पल्लू लेंथ मेजर करेंगे। पल्लू लेंथ मेजर करने के लिए हमें अपने लेफ्ट हैंड को ऊपर की तरफ स्ट्रेट करना होता है एंड राइट हैंड को हमें बिल्कुल भी फोल्ड नहीं करना होता है। जितना हमारा हाथ नॉर्मली फोल्ड होता है हम वहीं से अपनी पल्लू प्लीट्स बनाना स्टार्ट कर देंगे। गाइस ये जॉर्जेट की साड़ी है तो इसमें पल्लू प्लीट्स बहुत ही आसानी से निकल के आ गई हैं। मैं उसी के अकॉर्डिंग सारी पल्लू प्लीट्स बना रही हूँ। सारी पल्लू प्लीट्स बनाने के बाद अब हम इन्हें अपने शोल्डर पर टक कर लेंगे। थोड़ा सा हम इस तरह से अपने पल्लू को झटकेंगे एंड उसके बाद रीअरेंज करेंगे सारी प्लीट्स, ताकि हम जब भी अपनी सारी प्लीट्स अपने शोल्डर पे टक करें तो हमारी कोई भी प्लीट्स इधर उधर ना निकल जाए। इसके लिए हम थोड़ा सा मेक श्योर हो जाते हैं। उसके बाद हम अपनी सारी प्लीट्स को शोल्डर पे टक कर लेंगे। हम एक पिन लगा लेंगे। पिन हम जो लगाएंगे वो मीडियम साइज़ वाली पिन लगाएंगे एंड अपनी ब्रा स्ट्रिप को अटैच करते हुए पिन लगाएंगे। पिन हम जो लगाएंगे वो अपने शोल्डर बोन होती है उससे थोड़ा सा हम नीचे लगाएंगे, ताकि हमें जो साड़ी पहननी होती है तो हमें कैरी करने में दिक्कत ना हो, हमारे शोल्डर बोन पे पिन ना चुभे। इसका हम ध्यान रखते हुए हम अपने शोल्डर के नीचे पिन लगाते हैं। थोड़ा सा पिन हम जो लगाते हैं हमेशा वो मीडियम साइज़ की पिन लगाते हैं। हम ज़्यादा बड़ी पिन लगा लेते हैं वो भी हमारे शोल्डर पे चुभती है, हम इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। तो हम पिन लगा लेते हैं। उसके बाद हम अपनी फ्रंट फिनिशिंग देंगे।
शोल्डर पे हमारे पिन लग चुकी है, इसके बाद हम अपनी फ्रंट फिनिशिंग पे आते हैं। इसके लिए हम अपनी सारी फ्रंट प्लीट्स को दोबारा से रीअरेंज करेंगे। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आपको एक पिन, जो सेकंड पिन होती है, वो कहाँ लगानी है। इसका भी तरीका मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आप वीडियो को गाइस बिल्कुल भी स्किप ना करो। हम सारी फ्रंट प्लीट्स उसी तरह अरेंज करेंगे जिस तरह हमारी जो पल्लू प्लीट्स हैं वो बनी हुई हैं, हम उन्हीं को दोबारा से रीअरेंज करते हैं। इसके बाद हम क्या करते हैं, हमारी जो पहली प्लीट्स होती है, जो हम पल्लू में पहली प्लीट्स डालते हैं, उसे बाहर निकाल लेंगे इस तरह से, जैसे मैंने आपको वीडियो में दिखाया, उसे साइड में करके एक फ्रंट में पिन लगा लेंगे, ताकि जब भी हम अपनी साड़ी में फ्रंट में फिटिंग देते हैं, जो कमर के लिए फिटिंग देते हैं, वो यही प्लीट्स को हम फिटिंग देते हैं। यहाँ हम एक पिन लगा लेंगे, उसके बाद हम अपनी कमर फिटिंग बनाएंगे। तो हम पहले यहाँ पे एक पिन लगा लेते हैं। हम यहाँ पे जो पिन लगाएंगे वो आप छोटी साइज़ वाली पिन लगा सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हम जो पिन लगाएंगे वो हमें अपने ब्लाउज में अटैच करते हुए पिन लगाएंगे। हमें इस तरह से अपने ब्लाउज का जो गला होता है इस तरह से बाहर की तरफ फोल्ड करना है एंड अंदर की तरफ से एक पिन लगा लेनी है। पिन लगाने के बाद हम अपनी फ्रंट पे फिटिंग देंगे। फ्रंट में हमें इस तरह से फिटिंग देनी है, जो प्लीट्स हमने बाहर की तरफ निकाली हुई थी हमें उसमें से पीछे से एक राउंड लगाना है एंड वही प्लीट्स हम अपनी कमर पे ले आएंगे। यहाँ हम अपनी कमर फिटिंग बनाते हैं सेम प्लीट से। थोड़ा सा हम फ्रंट फिनिशिंग का भी ध्यान रखेंगे। इस तरह से थोड़ी सी प्लीट्स हम सारी झटक देंगे ताकि हमारी फ्रंट की जो प्लीट्स हैं वो अपनी जगह पकड़ लें। इसके बाद हम अपनी कमर फिटिंग बनाएंगे। कमर फिटिंग बनाने के लिए गाइस हमें क्या करना होता है, हमें अपनी साड़ी को इस तरह से तिरछा खींचना होता है। तिरछा खींचने के बाद हम छोटी छोटी सी प्लीट्स डालेंगे। यहाँ पे प्लीट्स बनाने के लिए हम यहाँ थोड़ा सा अपनी साड़ी को तिरछा खींचते हैं। यहाँ हम एक पिन लगा लेंगे। हम जो पिन लगाएंगे वो थोड़ा सा हम तिरछी पिन लगाएंगे ताकि हमारी जितनी भी हिप प्लीट्स हैं वो सारी प्लीट्स हमारी कवर हो जाएं। अगर हम स्ट्रेट पिन लगाते हैं तो हमारी सारी जो हिप प्लीट्स होती हैं वो कवर नहीं होती, एक दो प्लीट्स निकल जाती हैं। इसके लिए हम थोड़ा तिरछा पिन लगाएंगे। यहाँ हम जो पिन लगाएंगे यहाँ पे भी हम मीडियम साइज़ की पिन लगाएंगे, इस तरह से तिरछी पिन लगाएंगे और फिर उसके बाद हम अपनी लोअर फ्रंट प्लीट्स बना लेंगे। लोअर फ्रंट प्लीट्स बनाने के लिए अब हमारी जितनी भी साड़ी बची हुई है अब हम उस सारी साड़ी में प्लीट्स बना लेंगे इस तरह से। जो हम पहली प्लीट्स बनाएंगे वो थोड़ा सा आधा इंच हम बड़ी बनाते हैं ताकि हमारी साड़ी की जो पहली प्लीट्स होती है वो ऊपर की तरफ ना उठे। आपने अक्सर नोटिस किया होगा जब भी आप साड़ी ड्रेप करते हो तो हमारी जो साड़ी की पहली प्लीट्स होती है वो ऊपर की तरफ उठ जाती है। अगर आप आधा इंच इस तरह से अपनी साड़ी की पहली प्लीट्स बड़ी रखते हो तो आपकी साड़ी पीछे की तरफ नहीं उठेगी। अब सारी प्लीट्स को थोड़ा सा हम अरेंज करेंगे। इसके बाद हम अपनी साड़ी को पेटीकोट में टक कर लेंगे। तो चलिए अब हम अपनी साड़ी को पेटीकोट में टक कर लेते हैं।
सारी लोअर प्लीट्स को पेटीकोट में टक करने के बाद अब साइड में हमारी साड़ी जितनी भी लूज रहती है, उसकी हम इस तरह से छोटी सी प्लीट्स बना लेंगे। एंड हमारी साड़ी का फाइनल लुक यहीं कंप्लीट होता है। गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। एंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए।